गुद इमनिंग टॉल स्टेंज वेलकम टू साइन्स अवन आप सभी का स्वागत है और कैसे हैं आप सभी उम्मीद करते हूं अच्छे होंगे और चिते भी स्टेंज से जल्ली से यहाँ पर आजाएए ठीक है अंकी तोमर बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी बच्चों का और इस सेशन को हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं और सभी को बता दूँ कि आप लोगों के लिए तेज तारी इस फ्राइडे शुक्रवार को बहुत इस शांदर एक मेराथन आरी है 12 घंटे की लगातार मेराथन को दो बजे से नक्लस आप लोगों को स्टार्ट हो की दो आप सभी मुझे आने केड में लर्निंग आप में फॉलो कर सकते हैं वहाँ पर दिन में एक बजे और रात में नौ बजे मेरी क्लास चलती है तो डेफिनेटली आप लोग वहाँ पर आईए और सबसे पहले आप लोगों को क्या इहां पर करना होगा ठीक है हीमानी बहुत अच तो अगर आप लोग कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं या फिर कोई भी फ्री रजिस्टेशन करना चाहते हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एक्जाम की तियारी कर रहे हैं या कोई भी आपका भाई बहन है जिसको आप कोर्स दिलवाना चाहते हैं तो अम्रिता एस यह यहां पर हो जाएगा तो अगर आप लोग इंट्रस्टेड है तो डेफिनेटली आप लोग पार्टिसपेट करिए और इसके साथ सब्सक्रिप्शन लेना बिल्कुल मत भूलिए और अगर आपको लगता है कि कोई भी टीचर सही कंटेंट नहीं दे रहा है या फिर कोई भी ट पांदार यहां पर स्कॉलर्शिप चलता है जिसमें वन किलोर रूपीज तक का स्कॉलर्शिप है हिंदी और इंग्लिश दोनों में उपलब्द हैं पचास मिनट में आपको 40 कोश्चन्स यहां पर करने होते हैं फ्री लाइफ टेस्ट यह होता है ऐसा नहीं है कि आपको बा करके रखेंगे और डायुट सेशन यहां पर लेकर के चलेंगे हैं और तरफ से आस्क करके आसक ऐडाउट ऐसा एक धिच्ट बीकी तरफ से यहां पर एक नया आ रहा है तो आप Amrita S Code का यूज़ करके अपने डाउट सुहा पर सेंड कर सकते हैं चलिए, तो ग्लास को अब हम यहाँ पर जल्ली से स्टार्ट करते हैं ठीक है, ठीक है हिमानी, ओके प्रिज भूशन, नमस्ते, सभी को नमस्ते आज़े ही सभी बच्चे जल्ली से ओके, तो जो पहला कोशन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर यहाँ पर आ चुका है और देखते हैं यहाँ पर कि कितने बच्चे इसका सही आंसर करके यहाँ पर बताते हैं पताईए फुड़ा पड़ से इसका आंसर करेंगे बच्चों यहाँ पर पहला कोश्चन आप लोगों का आ चुका है देखते हैं कि इते बच्चे आपर सही आंसर करके बताते हैं नमस्ते नमस्ते वेरी गुड़ इवनिंग विद्धूद मोनो सिंग नमस्ते हाँ बहुत बढ़ बढ़िया मोनु क्लास हो चुकी है अ क्न पर है गुज्राथ में घंजर है तर फिर तेया की अगर हम बात करते हैं तो चंच वाला प्रदेश है तो कच जीले में कच दिस्टिक में यहां पर है और भारत का जो सबसे पहला मुठ्ट वैपार जो था वह यहीं से फी इस आठton किया गया था और भारत में जो सबसे बड़े 12 मुख्य बंदरगाह उनहीं में से यहां एक यहां यहां पर ठीय क्या अब next question कि और हम आपने पर मूफ करेंगे नेक्स्टक सवाइब कि भारत के निमिzel खित में से किस राज़्य का लोक रुथ प्रिति सुमीत У olsun लर्न टू हरी बहुत अच्छा चलिए बच्छों जलिसस का अंसर करेंगे ठीके दिलखुश प्रीती कौन सा आंसर सही होगा और आंसर क्या हो जाएगा महरास्ट वेरी गुड तो फटापर से आपको यहां पर नोड करना है तो फर्स आफ नंबर महरास्ट मध्यप्रदेश कर नाल के साथ धोलक के साथ बहुत ही शांदर तरीके से जो महिला कलकार होती है वो बहुत ही शांदर तरीके से उसकी धुन पर थिरकती है तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पर लावनी कहा का है महरास्ट का है इस जिसको आपको ध्यान में यहां पर रखना है तीक है आप चलि यानि कि पूरा पशानकाल नाव पशानकाल और फिर मेजो थीरेक काल या फिर मेगालिथिक काल जहां पर सुत्रगमुर्ग भी इंडिया में पाए जाते हैं तो आपको पता होगा कि अब यह सिर्फ और सिर्फ जो रेगिस्तान मला जो बहुत ज़्यादा इलाका है और इंडि जहीं से आपकरू इसका कौन सा आणसर विल्कूल इहापर जहीं होगा जिखते हैं किठे बाशे हाँ पर सहीं आसर करते हैं ठीक कर्थ ऑर्मान ओर्मान ठीक है प्रें का चलो बचो जली से बता दो यहाँ पर वेरि गृडवаласьर करो तो पूरा पशानकाल पर बिलकूल और सह यह होता है evidence है ना history किस तरीके सिथी उसके लिए सबसे पहले हमको चाहिए होता है evidence evidence यानि कि प्रमाण हमको चाहिए होता है तो महरास्ट की हम बात करते हैं कहां कि महरास्ट की हम बात करते हैं महरास्ट में एक area है ठीक है एक जगह है जिसका नाम है पाटन तो आप यहां पर लिख लेंगे एक एरिया है जिसका नाम है पाटन और यहां पर क्या मिला है सुतुर्ग मुर्ग के अंडे के छिलके यहां पर मिला है तो जो एग शेल्स होते हैं तो सुतुर्ग मुर्ग के अंडे के एग शेल्स यहां पर मिले हैं और जब उनकी डे है कि पुराने जमाने में जब हम देखें अपनी हिस्ट्री में उठा करके तो जो सुतुर्ग मुर्ग है वो भी कहां पर है यहीं पर थे लेकिन आप नहीं मिलते हैं अब नेस कोशन की ओर हम मूव करते हैं गांधी जी ने निमली खिद में से किसे अजात शत्रू कहा था महात्मा गांधी ने किसे यहां पर अजात शत्रू कहा था लाला लाचपत राय बाल गंगा धर तिलक भगत सी या फिर डॉक्टर राजिंद प्रशाद बताओ जली सा अंसर कर तो यहां पर कौन सा आंसर यहां पर सही हो जाएगा दिल्खुल इस तरह के कोशन नहीं आते हैं कि भारत में विदेश जाने वाली महिला सीता थी क्योंकि वो लंका गई थी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ठीक है तो यह सब इस तरह के कोशन नहीं आते हैं और नहीं इस तरह क आप लोग पढ़ा करो बिकार चीज़ है यह थीक है आप जली से यहाँ पर आँसर करेंगे इसका कौनसा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा देखते हैं कि बच्छें आपर सही आंसर करते हैं ठीक है और आप बात करो तो आंसर क्या हो जाएगा डॉक्टर राजिंद्र प् लिए गांधी जी ने इनका क्या नाम रखा था यहाँ पर अजाद शत्रू ठीक है कुछ बच्छे भगत सिंग कह रहे हैं नहीं आंसर क्या होगा गांधी जी ने अजाद शत्रू किसका नाम रखा था डॉक्टर राजेंदर प्रशाद बहुत अच्छा हाँ सादगी में वो रहते थे बहुत जादा थीक है नमस्ते दिवा कर सभी को नमस्ते नहीं तो आंसर के गर आप बात करें तो यह जो भगत सिंग जी है यह गलत आंसर है आप लोगों का आंसर क्या होना चाहिए डॉक्टर राजेंदर प्रशाद नेस्ट कुश्टन के और हम यहाँ पर मूफ करते हैं और जली साब को आंसर इसका करना है प्रतिहार वंश्ट का सबसे बड़ा शाशक कौन था चलो बच्चो जली से इसका आंसर करेंगे आप सभी कौन सा आंसर यहाँ पर बिलकुल सही होगा दिखत बच्चें हैं किदने बच्चें आपर सही आंसर करके बताते हैं कि वेड़ी गुड बताएए फटा पर सा सभी होगा ठीक है बहुत अच्छा तो डियरश्ट्टेंस आंसर कि आपर बात करें तो आशका होना चाहिए विह घँख तो जो गुर्चर प्रतिहार थे उनके प्रभाव में यहां पर बने हुए और उसके बाद यह माना जाता है कि उजयन या फिर मंद सौर में उनका राजेकाल था किनका इहां पर राजेकाल था गुर्जर प्रतिहारों का नागभट प्रथम इस राजवंश के सबसे प्रथम महाशक्तिशाली शाशक के रूप में थे और उन्होंने 730 से लेकर के 756 इश्वी तक आप कह सकते हो कि बहुत शांदर तरीके से उन्होंने शार्षन किया था और उसके बाद ग्वालियर, भरुज, मालवा इन सभी में उन्होंने बहुत अच्छे से राज़ किया और अवनी उनके राज़ी के टाइम पे होगा अब नेक्स कोशन के और हम यहां पर मूव करते हैं क्रांती 2020 के लेखक यहां पर कौन है रिवोल्यूशन 2020 के जो लेखक है वह कौन यहां पर हैं देखते हैं किते बच्छे यहां पर इसको सही आंसर करके बताते हैं बताईए पड़ाफट से आंसर करेंगे यहां पर इयर 2020 के अगर हम यहां पर बात करते हैं तो इयर 2020 किसने यहां पर लिखा है चेदन भागत अमीश्रिपाथी रविंद्र सिंग या फीड विक्रम शेथ देखते हैं किते बच्छे यहां पर बिलकुल सही आंसर करके बताते है ठीक ही मानिंग ठीक है ब्रेज बहुत अच्छा तो प्यारे बच्छों आंसर के अगर आप बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा चेदन भागत यहां पर बिलकुल सही आंसर होगा ठीक है और आप लोगों को पता होगा कि यह नोविल लिखते हैं उपर न्यास लिखते है तो आपने देखा होगा कि जो थ्री एडियेट्स नाम की जो मूवी बनी थी वहां फाइव पॉइंट समवन नाम की इनकी नोवल थी उनी के उपर बनी थी टू स्टेट जसमें आलिया भट और अरजुन कपूर थे यह जो मूवी बनी थी वह भी उनकी टू स्टेट नाम की जो कहना चाहिए नॉवल थी उसके उपर बनी थी काई पोचे जसमें शुशान सिंग राजपूत रहे हैं बहुत अच्छे नेता रहे हैं ठीक है तो उनकी थ्री मिस्टेक्स ओफ माई लाइफ यह नॉवल का नाम था उसके उपर बनी थी हाफ गल्फरेंड नाम की एक मुवी आई थी वह इनके उपन्यास के उपर इनके नॉवल के उपर बनी थी हाफ गल्फरेंड ही उसका नाम था हैलो करके एक मुवी आई थी है ना तो हैलो नाम की जो मुवी आई थी वह वन नाइट इन दा कॉल सेंटर इनके एक नॉबल थी उसके उपर बनी थी, ठीक है, तो इस तरीके के काफी questions इनके उपर पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैंने आप लोग को यहाँ पर बता दिया है, ठीक है सुनू, अब next question के और हमें यहाँ पर move करना है, और जली से यहाँ पर answer कर रहा है, ठीक है जगदीश, SSC GD का paid course लेना है, ठीक है, अब हम यहाँ पर next देखते हैं, अजय कुमार कहरें एक भी नहीं आ रहा है, कोई बात नी, कोई बात नी, आप धीरे-धीरे पढ़ाई करो, आपको आ जाएगा, परिशान मत हो, अब हम यहाँ पर next देखते हैं, डीमे मैं से कौन सा यहाँ पर जल कभी हम water cycle के बारे में बात करते हैं, तो water cycle में होने वाली जो विभिन प्रक्रियाएं होती है, उनमें से कौन से process इसकी यहाँ पर नहीं है, चलो बचो, जली से इसका answer करेंगे आप सभी, कौन सा answer यहाँ पर विल्कुल आपका सही होगा, देखते हैं कितने बच्चे हाँ प ऐसा समुद्र से, ठीक है, season से या फेर ओशन से हम यहाँ पर इसको start करते हैं, समुद्र यहाँ सागर से हम स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर पानी ऊढ़ा, evaporation होब वासपी करण हुआ, इसके बाद यहाँ पानी ओड कर के वाडल होडा, यहाँ पर बादल बना, clouds बने, तो clouds क आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा लेकिन अगर हम बात करते हैं अमोनिफिकेशन के बारे में तो जो अमोनिफिकेशन होता है वह किस से जुड़ा हुआ है नाइट्रोजन साइकल से जुड़ा हुआ है किस से जुड़ा हुआ है नाइट्रोजन साइकल से वह यहाँ पर जुड़ा हुआ है तो इस चिसको आपको ध्यान में रखना है अब नेस्ट कोशन की और हम यहां पर मूफ करते हैं भारती सविधान के किस अनुच्छेद में राश्पती के चुनाओं के बारे में बताया गया है चुदो बचो जुलिसास का आंसर करेंगे आप सभी कौन स आंसर यहां पर बिल्कुल सही होगा देखते हैं कितने बच्छे यहां पर सही आंसर करते हैं भारती सविधान के किस अनुच्छेद में राश्पती के चुनाओं के बारे में बताया गया है थांक यू मुकेश आदाओ ठीके प्रेयंग का चलो बच्छो चली से बताओ यहां पर कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहां पर सही होना चाहिए जगते हैं कितने बच्छे यहां पर सही आंसर करके बताते हैं बताइए फटाफर से बेरी गुड फिफ्टी फोर ठ आंसर क्या हो जाएगा 54, आर्टिकल 54 यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा तो ऑप्षयन क्या करोगaval? यहां पर 2 अप्षिन रख सकते हो या फिर B आंसर भी आप यहां पर सही अपना कह सकते हो opponents are the next question की list looking और हम यहां पर कौन सा element, कौन सा ऐसा पदार्थ है, कौन सा ऐसा तत्व है, जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर पाया जाता है, चलो बच्छो चली से इसका answer करेंगे, कौन सा answer यहाँ पर बिल्कुल आपका सही होगा, देखते हैं, कितने बच्छे यहाँ पर इसको सही answer करके बताते हैं, बताईए फटाफट से कौन सा answer, यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, गोल्ड होगा, जिंक होगा, कौपर होगा, या फिर ग्रिफाइड यहाँ पर हो जाएगा, तो answer आपको क्या करना है, कि यहाँ पर answer होगा, कौपर, यानि कि तामबा, तो फटाफट से आप नोट करेंगे, कि कौपर के लिए यह काफी जादा यहाँ पर famous है, कौपर के लिए यहाँ बहुत जादा यहाँ पर famous है, very good, बहुत अच्छा, तीके नरेंद्र, very good, जगतीश, very good, बच्छो, बहुत बढ़िया, अब हम यहाँ पर next question की ओर move करते हैं, मध्यप्रदेश शरकार में निमलिखित में से कौन सा पुनुशकार नहीं है, अगर हम मध्यप्रदेश के बारे में बात करते हैं, या किसी भी राच्छी की बारे में बात करते हैं, तो वो वहाँ के लोगों को, जैसे खास्तोर से जनरलिस्म के लिए, है ना, या फिर साहित्तिकार जो होते हैं, है ना, ओथर्स बगरा जो होते हैं, scientist होते हैं ऐसे चोटे-चोटे से क्या करते हैं पुरुषकार देते हैं लोगों को appreciation के लिए लोगों को appreciation करने के लिए ठीक है appreciate करने के लिए तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखो किशोर कुमार पुरुषकार, रानी लक्षमी बाई पुरुषकार, काली दास, सम्मान, लता मनकिशकर पुरुषकार इनकी अगर हम आवोर्ड के बारें बात करें तो मध्य प्रदेश में कौन सा आवोर्ड नहीं दिया जाता है चलो बच्चो जली से बतादो यहाँ पर, परितिसिंग बिल्कुल चेतन सर पढ़ाते हैं, दिन में उनकी ख्लास होती है चलो जली से answer करेंगे यहाँ पर, देखते हैं कितने बच्ची यहाँ पर सही answer करके बताते हैं और आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा रानी लक्ष्मी बाई एवोर्ड क्या रानी लक्ष्मी बाई एवोर्ड और रानी लक्ष्मी बाई एवोर्ड जो होता है वह योपी में दिया जाता है माध्र प्रदेश में नहीं दिया जाता है तो आप लोग पर किसी इस तरह का एवोर्ड नहीं दिया जाता है ठीके बचों तिसलिए यहां पर लिख लिए कि रानी रक्ष्मीबाई जो एवोर्ड है वहाँ यूपी में दिया जाता है मध्यप्रदेश में किसी भी छेत्र में नहीं दिया जाता है तो फड़ापट से आप लोग इसको पर नोट कर लीजे अब नेस्ट कोशन के और हम यहां पर मूव करते हैं निम्लिखित में से किसके 71 इस्थापन जीवन के अवसर पर संस्कृत स्रिक्षन एप लिटिल गुरू का लॉंच किया गया है अब यह काफी अच्छा कोशन है और काफी करन्ट से भी जूड़ा है आ सड़ोपी के सासाथ यहां पर हर्याना के बारे में भी बात होती है था कर drawer में भी आजकल बहुत ज़्यादा राणी लक्ष्मी बाई एमोर्ड मिल रहा है तो जो की Sanskrit का यहाँ पर app है चलो बचलो जली साइस का आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही होगा क्या बात है बहुत अच्छा और आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए ICCR क्या आंसर होज़ाना चाहिए ICCR तो फुटा फुट से आप लोग यहाँ पर इसको नोट कर लोगे क्या होती है full form ICCR की कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको यहाँ पर पता है क्या बात है बहुत अच्छा तो लिख लिजे ICCR की full form क्या होती है लिखिए इसको जल्ली से यहाँ पर Indian Council लिखो बिटा आपसे बात मत करो Council for Cultural Cultural Relations तो फुट आपट से आप इसको नोट करिए Hindi में अगर हम यहाँ पर देखें तो भारतिय संस्कृति संबंध परिशक भी इसको यहाँ पर कहा जाता है भारतिय संस्कृति संबंध परिशद भी इसको यहाँ पर कहा जाता है तो फड़ा फड़ से आप लोग इसको यहाँ पर नोट कर लीजे जली से इसकी स्थापना कब हुई थी मैं बिटा इसकी जो स्थापना थी वो 1950 को हुई है 1950 यानि कि 1950 में इसकी स्थापना यहां पर की गई थी किसने किसने किया था जो भारक के पहले सिक्षा मंत्री रहे हैं ठीक है और कौन थे इंडिपेंड़िट इंडिया के फर्स्ट एजूकेशन मिनिस्टर कौन थे बहुत अच्छा मौलाना अब्दूल कलाम अजाद ठीक है तो बड़ा बड़ साहब यहां प सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और जली सांसर करेंगे अब इंडियन ओवर्सिस बैंक के संस्थापक कौन है एम चिंद बरक चेटियार वीजी काले डेव करन नानेची या फिर राणा कपूर बताओ जली सांसर करो पेटा यहां पर कौन सांसर बिल्कुल यहां पर सही हो जाएगा देखते हैं कि ते बच्छे यहां पर सही आंसर करते हैं बताओ पटा पर आंसर करो यहां पर कौन सा आंसर यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि अगर हम बात करते हैं यहां पर इंडियन ओवर्सिज बैंक के बारे में यहां पर है कौन यहां पर है चलो बच्छो चले से बताओ वेरी गुड बहुत अच्छा सौरभा वेरी गुड और answer के अगर आप बात कर रहो तो answer क्या होगा A option बिलकुल यहाँ पर सही हो जाएगा M चिंद बरन चेट्टियाद ठीक है तो प्रवर साथ आप यहाँ पर note करेंगे A option वेरी गुड बच्छो बहुत बढ़ी आकाश वेरी गुड अब ठीक है लेट हो गए हूँ कोई बात नहीं अब next question के और हम यहाँ पर move करते हैं यहाँ पर बात हो रही है दखुर्दा विद्रोह के बारे में ठीक है खुर्दा विद्रोह होना चाहिए खुर्दा विद्रोह किस वर्ष में यहाँ पर हुआ था चलो बच्छो जली से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो दखुर्दा विद्रोह है वहाँ किस काल में यहाँ पर हुआ था किस वर्ष में यहाँ पर हुआ था चलो बच्चो चलो इस आंसर कर देंगे यहाँ पर कौँसा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा हाँ बिल्कुल सही बता रहे हो इंडिपेंडेंट इंडिया में हुआ था और स्वतंत्र ओडिसा में खुर्दा के पाय का द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ यहां पर लड़ा हुआ था ठीक है जहां पर बक्सी जगबंदु विद्याधर ने लीडर्शिप की थी ठीक है और इसी लिए यह काफी जादा यहां पर फेमस युद्ध है तो इस चीज़को आप यहां प पर मूव करते हैं नैस है निमली कित में से किस क्रिकेटर क्रिकेट खेलने वाले देशों ने मार्श 2019 में लगा था तीसरे वर्ष टेस्ट चैंपियंशिप का खिताब यहां पर हासिल किया है चलो ठीक है नरेंद्र ठीक है जगदीश सौरबाफ मिस्टर सकसेना सभी कौन सा आंसर बिल्कुल यहां पर सही होगा और आंसर यहां पर क्या हो जाएगा कि अगर हम देखें तो मार्श 2019 में लगा था तीसरे वर्ष टेस्ट चैंपियंशिप का किताब किसने जीत लिया है हमारे प्यारे भारत ने यहां पर जीत लिया है तो फटाबट से आप असर होगा और जहां तक मुझे याद आ रहा है मैं 100% शूर नहीं हूँ पर न्यूजेलेंड के साथ इसका मैच हुआ था और इंडिया ने यहां पर इसको जीत लिया था है ना ठीक है माकल अर्ला ओके विश्णु जी बहुत अच्छा सौरव बहुत बढ़िया शंकरा वेर बच्छो जلी स इसका आंसर करेंगे हाँ पर कौन सा आन्सर बिल्कुल इहां पर सही होगा देखते हैं कित्ते बच्छी हां पर सही आंसर करते हैं बताईए ऑलो हैं अर्मान अली प्रेंका ठीक है सुनील चलो बच्छो जलिस इसका आंसर करेंगे टेजपाल अच्छा अर्मान बहुत बढ़िया बेरी गुड बेरी गुड सुमन और आंसर के गराब बात कर रहे हो तो जियो थर्मल एनर्जी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है तो भूट आपी यह उर्जा तो भूट आपी उर्जा यानि कि जियो थर्मल जो एनर्जी है वह सी ओरियंटेट नहीं है सागर महा सागर इंसर का कोई लेना देना नहीं है बाकि अगरा वेव एनर्जी ओशन थर्मल एनर्जी और टाइडिल एनर्जी यानि कि ज्वार के और हम यहां पर मूव करते हैं पटियाला में शीश महल का निर्माण किसने करवाया था चले चली सांसर करेंगे फटापर से कौन सांसर यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा पटियाला में शीश महल का निर्माण किसने करवाया था बताईए फटापर साशार करेंगे यहाँ पर देखते हैं कितने बच्छी हाँ पर सही आँसर करके बताते हैं Who build the size all in the party Allah बताईए बच्छों जली साशार करेंगे कौन साशार यहाँ परnier बिल्कुल सही होगा Very good आसर के एकर आप यहाँ पर बात करते हैं सांसर क्या हो जाएगा महराजा नरिंद सिंग तो जल्दी सांसर करेंगे कि जो ऑप्शन सी है वह बिल्कुल यहां पर सही होगा कप कराया था मैं जहां तक मुझे याद है एटीन फॉर्टी सेवन शीश महल जिसको आप परТакयाला में पैलस ओफ्अफ श्सक्रायागर बेहा है और पेछे की तरफ ही इसको बनवाया था यहां पर काफी सुन्दर सुन्दर आप देखोगे terrace है, gardens है, fountains है, artificial lake है, तो बहुत ही शानदार आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, यह जो महल है, यह जो palace है, ठीके बैचों, चलो, अब इसके बाद हम यहाँ पर next question की ओर move करते हैं, और जली से यहाँ पर इसको answer आपको करना है, ठीके सुनेल, ठीके बिरेंद्र, आप जली से यहाँ पर बताईए, इसको answer आप लोग करिए यहाँ पर, आगे हम यहाँ पर next बढ़ते हैं, नेमरे में से कौन ध्वनी तरंग की विशेशता नहीं है, बिच आप दा फूलोइंग इस नौट ए करेक्टर स्टिक आप दा वेव साउंड, अगर आ सारे जो शीशा है, दरपण हैं, उससे यहाँ बना हुआ है, बताईए, फुटाबर से answer करेंगे, यहाँ पर कौन सा answer यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, बहीं, साउंड वेव के अगर हम बात करते हैं, तो वेलास्टे तो होगा, वेवलेंध भी होगा, एम्प्लिट्यूट भी होगा, पर यह nature का कोई मतलब यहाँ पर नहीं है, तो इसलिए answer क्या हो जाएगा, वे option आपका, बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, तो फटाबर से आप लोग सभी बच्चे यहाँ पर नोट करेंगे, कि answer जो होगा, वे answer आपका, बिल्कुल यहाँ पर सही हो इसका कोई मतलब नहीं है, फाल्तों में यह लिखा हुआ है, ठीके सुरज, अब next question के और हम यहाँ पर move करते हैं, नैसे आपका कि प्रथम अंतरास्टियर, प्रित्वी शिखर सम्मेलन में कितने देशों ने यहाँ पर भाग लिया था, यानि कि जब हम पहली बार, first time, international earth summit क पर रहे थे, तो कितने countries ने यहाँ पर participate किया था, 170, 172, 175, 180, चलिए, चलिए से इसका आंसर करेंगे आप सभी, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही होगा, जिखते हैं किते बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं, क्या बात है, और सभी को मैंने पढ़ाय हुआ है ना, कि जब हम Biodiversity के बारें बात करते हैं, जब विवित्ता के बारें बात करते हैं, तो सबसे पहले जो यह World था, जो ध्यान में आया था लोगों के, वो कहां पर आया था, First International Earth Summit के टाइम ही, यह World काफी जादा फेमास हुआ था, और Dr. Wilson थे, उन्होंने ही सबसे पह करिए, 172 देश थे, बिल्कुल सही बता रहे हूं, 172 कंट्रीज थे, उन्होंने यहां पर इसमें पार्टिसिपेशन किया था, बहुत अच्छा, वेरी गुड, इसके बाद कब हुआ था, मैम, इसके बाद 2002 में हुआ था, 2002 में हुआ था, पहला था, वो था, ब्रजील में, रियो डीव जनेरो करके जो जगह है, वहाँ पर सबसे पहले पृत्वी सम्मेलल हुआ था, जिसमें 172 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट यहां पर किया था, ठीक है, क्लियर है, हाबिलकुल एजेंडा 21 यही पर ही पारित किया गया था, एजेंडा, एजेंडा 21, ठीक है, अध में हम अधहन पर हमारे पास है, जो इस ट Clean Each है , इसी प्रक्रति उतने ही R irmे शूर्सेस उतने ही संसाधर हम आपने आने वाली जैशन है उनको भी दे सकें इसी वह क्या कहा हो जाता है सस्टने बल डेवलपनेंट कहा जाता है , ऐसे कि आप लोग देखो जब हमारे मम्मी पापा थे जिस एज में थे यंग एज में थे उस ताइम पर कभी भी उनोंने यह नहीं सोचा होगा कि जो पानी है वो बॉटल्स में मिलेगा राइट बच्चो पैट्रोल बिकने लगा था लेकिन पानी नहीं बिकता था लेकिन अगर हम आज के टाइम पर बात करें तो आज की टाइम पर पैट्रोल के तो खेल छोड़ी दो पानी भी बिक रहा है पर कल को क्या पता कि ऑक्सीचन भी बिकेगा ऐसा हम बोलते थे आज से 5 साल पहले लेकिन आप खुझ अब देख लो कि इतनी गंदी स्थती हो गई है कि अब ऑक्स अफेशन भी बिख रहा है तो बच्चों ये सब क्या है यह सटेबल डेवलाप्वेंट नहीं कहला था सटेबल डेवलाप्मेंट सत्क विकास मतल уж यहीं होता है कि जो भी प्रकृति की तरफ से दिया गया resources है, जो कुछ भी संसादन है जो कुछ भी हमें मिला है हम ऐसा विकास करें ऐसा development करें, मतलब development करें लेकिन ऐसा करें कि जो कुछ भी आज हमें मिला है, वह किसको मिल सकें हमारी आने वाली जो generation है उसको भी ऐसे ही यहां पर मिल सकें, ठीक है, तो इस चीज़ को आप लोग को ध्यार में रखना है, लिए रे बच्चों चलो, नमस्ते मेरे स्मूर बटा, NDA में भी यह आपकी बहुत काम करेगा, अगर आप defense की त्यारी करते हो, biology की त्यारी करते हो पढ़ना चाहते हो, आप इस channel से जोड़े रह सकते हैं, यह आप लोगों को बहुत ज़्यादा यहाँ पर helpful होगा ठीक है, अब next question की और हम यहाँ पर move करते हैं मैं हम आप wifi पर पढ़ाती हो, हाँ मैं wifi पर पढ़ाती हूँ और wifi study channel पर मैं दिन में 12 बजे science का practice session कराती हूँ बाकि आप लोगों को यही पर ही आना है ठीक है, चले अब हम बात करते हैं यहाँ पर किसके बारे में lead के बारे में, किसके बारे में lead के बारे में यहाँ पर यहाँ कह रहा है कि अगर हम एक तत्व lead के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसका प्रतीक तो क्या यहां पर होता है? उसका प्रतीक यहां पर क्या होता है? चलो बचो, जली सा अंसर करेंगे यहां पर कौन सा आंसर विलकुल आपका सही होगा. अगर हम यहां पर element, lead के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसका प्रतीक क्या होगा? lead element, very good, बहुत अच्छा पूजा, प्रतीक, सौरव, बिकु, और मा का लाडला, विद्धु, प्रतीभा, पवित्रा, सभी बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं, और आंसर क्या होगा होगा? यहां पर PB, तो फटापर से आप इसको यहां पर नोट कर लीजे, क्या बात है? बहुत देखो, इसको अगर आप देखो, तो यह ब्लैक कलर का, ग्रे कलर का कुछ यहां पर दिखाई देगा, और इसका atomic number भी कई बार आपके exam में पूछा जाता है, तो फटापर से नोट कर लीजे, किसका जो atomic number होगा, वो है 82, तो फटापर साब इसको नोट कर लो, इसका जो atomic number ह है, वहां कितना है, यहां पर, 82, atomic mass कितना होगा, अच्छा, हाँ, मुझे पता था ना, कि एक चीज़ स्टार्ट होती है, तो फिर आप पूछते ही हो, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, atomic mass, atomic mass के घरम बात करें, तो 204 के आसपास होता है, जहां तक, नहीं, 207, 207.2u के आस ज्यादा होता है, 327.5 degree, सी के आसपास आप इसको यहां पर देख सकते है, atomic radius होता है, 152, ने, 175 PM, हाँ, ठीक है, इतना काफी है, जितना मैंने यहां पर लिखा, इतना काफी है, ज्यादा एक्जाम में आपसे नहीं पुछेगा, चलो, अब हम यहां पर next question कियोंग करते हैं, नेवली खित में से कौन सा देश, विश्व वेपार संगठन का सदस्य नहीं है, अगर आप यहां पर बात कर रहे हो, तो World Trade Organization का इनमें से कौन सा यहां पर सदस्य नहीं है, वर्ल्ड ट्रेट और्गनाइजेशन का सदस्य नहीं है, चलो बच्व, जली से आंसर करेंगे यहा पर कौन सा आंसर यहां पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है, तो फटाबर से आप लोग यहां पर नोट कर लेजे, कि जो इरान होगा, वह यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक, अब इसके बाद आपसे नेक्स कोश्चन पुछा जाता है, कि भई, वर्ल्ड ट्रेट और्गनाइजेशन के बारें बात कर रहे हैं, तो इसका जो हेड़कॉर्टर है, वह कहां पर है, तो आंसर आपको तुरंद करना है कि जिनेवा में है, कहां पर बिल्टा, जिनेवा में है, और जिनेवा कहां पर है, स्विजर लेंड में है, कहां पर है, स् इसके अलावा एक additional point आपको बता देती हूँ Dr. Ogunzo Ivela पहली ऐसी महिला है फिर्स्ट वुमेन है और फिर्स्ट अफ्रिकन वुमेन है फिर्स्ट अफ्रिकन है जिनको इनका महा दिनेशक यहाँ पर जुना गया है यानि कि Director General यहाँ पर जुना गया है ठीके बिचो चलो अब हम यहाँ पर next question की ओर move करते हैं What should be the investment of the micro enterprises in plant and machinery यानि कि सयंत्र और machinery के सुक्ष्म उद्यमों का निवेश क्या यहाँ पर होना चाहिए मतलब यह कह रहा है कि कितने रुपए के बीच में आप यहाँ पर जो सुक्ष्म उद्योग है यानि कि जो micro industry है उसको आप start यहाँ पर कर सकते हो उसके बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है चलिए जलिसा answer करेंगे यहाँ पर कौँसा answer यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा पताईए फटाफर से देखते हैं कि ते बच्चे इहाँ पर इसको सही answer करके बताते हैं बदाईए फटाफर से answer करेंगे यहाँ पर कौँसा answer यहाँ पर सही होगा और answer होगा यहाँ पर कि more than 25 lakh यानि कि जब आप यहाँ पर लगभग 25-25 लाख के आसपास के रुपए के बारें बात कर रहे हैं या उसे ज्यादा पैसों के बारें बात कर रहे हैं तब ही आप यहाँ पर plant और machinery के लिए क्या कर सकते हैं manufacture sector में आप कोई भी यहाँ पर plant लगा सकते हैं micro enterprises के रूप में तो आपकी पास लगभग minimum से minimum कितना यहाँ पर होना चाहिए 25 lakh से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए ठीक है अब next question के और हम यहाँ पर move करते हैं और जली से आप लोग को इसका answer यहाँ पर करके बताना है कि ताल सेन समाहरोح कहा मनाया जाता है अगर हमें आपर बात करते हैं तान सेन के बारे में तो तान सेन समाहरोह कहां पर बनाया जाता है काफी अच्छा कोशन है, चलो बच्छो जली सांसर करेंगे यहाँ पर, कौन सांसर आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा, देखते हैं कितने बच्छे हैं आपर सही आंसर करते हैं तान सेन मैं फिर से बारिश आ गई, चली, कोई बात नहीं है, आप लोग अपना ख्याल रखें यहाँ पर, और जली सांसर करें यहाँ पर, ठीक है, सौड़भा, अनिकेत, जगदीश, प्रियंका, दिलखुश, बहुत बढ़िया, पताओ बच्छो जली सांसर करों यहाँ पर प्रशांत, यूटूब पे मेरी फिजिस्ट की क्लास अभी तक नहीं आई है, लेकिन बहुत ही जली आ जाएगी, पर आपको इसके लिए 10 दिन रुकना पड़ेगा, ठीक है, 10 दिन रुकना पड़ेगा, नहीं, इन दौर बिलकुल गलत आंसर है, आंसर क्या हो जाएगा, ग ग्वालियर, तो फटाफर से आप इसको यहाँ पर नोड कर लीजे, ग्वालियर यहाँ पर आपका बिलकुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो अगर हम देखें, तो इनका जो जन्म था, तान सिंग का, आपको पता है कि बहुत बड़े संगीतकार, बहुत बड़े गाया क जो अगबर है उनके नौ रतनों में से एक रतन ये भी थे, है ना, आपको पता होगा, ठीक है, इनका जो सही नाम था बेटा, वो था यहाँ पर राम तनू पांडे, ठीक है, तो आप इसको यहाँ पर नोड कर लीजे, राम तनू पांडे, हाँ, बिलकुल सही बता रही हू लेकिन खुश हो करके फिर इनको बाद में ये इतना बढ़िया तान देते थे, तान मतलब गाईकी में एक अलाप, बिलाप, इस तरीके से अलग अलग होते थे, तो अगर हम देखें, तो इसलिए इनका नाम फिर तान सेन रख दिया गया था, पर इनका जो ओरिशनल नाम थ राम तनू पांडे, ठीक है, हाँ बच्चे इन्होंने बहुत सारी बुक भी लिखी है, परिशान मत होईए, ठीक, इनकी बृत्तियों कहां पर होई थी, जहां तक मुझे याद है कि आगरा में हुई थी, ठीक है, आगरा में हो गई थी, तो इसको रहने देते हैं, आब ही बस इतना ही आपको ध्यान में रखना है, तो संगीत फेस्टिबल यहाँ पर होता है, कहा पर होता है, ग्वालियर में होता है, और तांसिं फेस्टिबल के नाम से यह काफी ज़्यादा यहाँ पर फेमज हैं, अब करते हैं, निमलखीत से आंसर करिए यहां पर कौन सा आंसर बिल्कुल यहां पर सही हो जाएगा बताईए ग्रेगर मेंडल या फिर यहां पर मीलर डार्विन हेल्ड ने कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिन्हों ने इसके बारे में यहां पर बताया था बताओ श्रिवाम जले से बतादो यहां पर दिलखुश कह रहे हैं कि मैम इनका नाम चेंज क्यों कर दिया था ऐसा होता है बच्चों, ऐसा होता है कोई उपाधी दे दी जाती है, नाम चेंज कर दिया जाता है तो ऐसा होता है जैसे कि आप अगर मेरे बारे में बात करो तो अगर आप कहीं भी biologic wind डालोगे तो आपको मेरा वीडियो दिखाई देगा इसका यह मतलब नहीं है कि मेरा नाम चेंज हो गया वो है कि एक तरह से title दिया जाता है कि किसी एक specific छेतर में कारे करने के लिए, section करने के लिए या कुछ भी special आपने कुछ किया है तो उसे accordingly आपको title दिया जाता है है ना बचो तो इसी लिए इस तरीके से tansen यहाँ पर नाम दिया गया था और यहाँ पर जो answer होगा सभी बच्चे almost गलत बता रहे हैं और answer यहाँ पर क्या हो जाएगा कि B answer यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा तो अगर हम यहाँ पर हर्डेन के बारे में बात करते हैं तो इन्होंने यहाँ पताया कि जब पृत्वी हमारी बनी थी तो गर्म आग का गोला थी और अच्छानक से ठंडी हो गई फिर कभी गर्म, कभी फिर ठंडी है ना इस तरीके से यहाँ पर आप देखोगे तो अगर आप यहाँ पर हर्डेन के बारे में बात करते हैं तो जो हर्डेन हैं उन्होंने अपनी लेबोरेटरी के अंदर ठीके ओपरेन एंड हर्डेन दो साइंटिस्ट है उन्होंने अपनी लेबोरेटरी के अंदर एक पूरा प्रॉपर सैटप तेयार किया कि किस तरीके से प्रार्भिक्ष पृत्वी रही होगी किस तरीके से जो earlier earth का अंज होगा वह किस तरीकी का होगा अलग लग तरह की hyaster Catha होँगी oxygen नहीं होगा और जो सबसे पहली बना जो अनू बना जो पहला तो जो आरेने हैं वो क्या है आ कार्बनिक अडू है इसका मतलब कि उसमें जीवन नहीं था लेकिन जब जैसे जैसे प्रित्वी बढ़ती गई जैसे इवलूशन यहां पर होता गया तो आप क्या देखेंगे कि आरेने से डिने बना डिने से जीन बना जीन से क्रोमोजोम बना क्रोमोजोम से क्या बने हम सबी बने रैट बचो तो यहां पर यहां बात देखेंगे कि आ कार्मनिक पदाठों से सिंपल इन और्गिनिक मॉलिकुल से हमारा पूरा जीवन यहां पर स्टार्ट हुआ है यह बताने वाले यही साइंटिस्ट थे चलो अब हम यहां पर नेक्स भारत के मानव संसाधन मंत्री कौन है ठीक है बच्चो जली सा आंसर करो यहां पर कौन सा आंसर यहां पर बिलकुल सही होगा देखते हैं कितने बच्चे यहां पर सही आंसर करके बताते हैं अच्छा ठीक है मा काल आला चलो जली से बता दो बच्चो कौन सा आंसर यहां पर सही हो जाएगा अच्छा कुछ बच्चे कह रहे है राम वीलास पास्वद अच्छा बाकी बच्चे로 आंसर करेंग gua कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा और आंसर यहाँ पर क्या होगा रमेश प्रोक्रियाल क्या अंसर हो जाएगा यहाँ पर रमेश प्रोक्रियाल तो फुराबर से नोट कर लिए कि आंसर क्या होगा C option आपका बिल्कुर लिहाँ पर सही होगा ठीक है? कौन सा अंसर हो जाएगा? C option ठीक है? तो मंत्राले का ठीक है? ठीक है? ठीक है? ठीक है? अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो cabinet है वहाँ बदलता जा रहा है तो अब कौन हो गया है? यहाँ पर Change हो गया है और जो नए मानव संसाधन मंतरी है वह कौन है? Very good अब जो यहाँ पर नए आ गहे है वह कौन है? यहाँ पर धर्मेंद्र प्रधान ठीक है? तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि अभी कुछ दिन पहले ही लगबाग 20 दिन हुए होंगे मुश्किल से जितने भी कैबिनेट मंत्री है वो बदल गए है तो अब यहाँ पर जो आंसर क्या हो जाएगा वो क्या हो जाएगा धर्मेंद्र प्रधान तो फटा फट से आप इसको नोट कर लीजिए चीक है नए व आपार काल 1975 से 77 के दौरार भारत के राश्ट्र पती कौन थे बदाएए फटा फट सांसर करिए यहाँ पर श्री नीलम संजीव रेड़ी डॉक्टर जाकिर हुशेन ज्यानी जल सिंग या फिर डॉक्टर फरुक दीन अली बदाव बच्चो जली सांसर कर दो यहाँ पर कौन सांसर आप लोगों का बिलकुल यहाँ पर सही होगा बिलकुल 21 महिने के लिए आपात काल लगा था 25 जून से शुरू हुआ था यानि कि 25 जून 1975 से शुरू हुआ था राइड बच्चो है ना और उस टाइम पे जो तकालिन प्रधान मंत्री थे वहाँ कौन यहाँ पर थे औ ठीक है माहिन कर्ण लोगा एसांसर की अफ्चिय कहा उजाएक इहां पर आंसर होना चाहिए डिए ऑप्ष्चन क्या आंसरण जाएक यहाँ पर दी ऑप्शन तो फड़ापर से आप इसको यहाँ पर नोट कर लीजे डॉक्टर फखुरुद दिन अली ठीक है तो फड़ापर से आप इसको यहाँ पर नोट कर लो किस धारा के अंतरगत आपात काली लगाया गया था यह भी आपको ध्याद होना चाहिए यहाँ पर और आशर क्यों जाएगा 352 ठीक है 352 धारा के अंतरगत ही आपात काली हाँ पर लगाया गया था वेरी गुड सभी बच्चे बहुत अच्छा अंसर कर रहे हैं अच्छा एक बात और मैं यहाँ पर पुछना चाहती हूँ सभी बच्चों से कि आप सभी बच्चे जब डेली क्लास में आते हो तो डेली ही आया करो और दूसरी बात यहाँ पर मैंने आज एक वीडियो नहीं देखा है बच्चों वीडियो देखो और वहाँ पर रिप्लाई करो चले अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स कोशन की ओर मूव करते हैं जो मैंने यहाँ पर धारा बताई है 352 विटा यह उस टाइम की बताई है जब इंद्रा गांधी ने यहाँ पर लगाया था क् अपात कल अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स कोशन की ओर मूव करते हैं सूर्य कानियम लिखित में से कौन सा भाग केवल पुर्ण सूर्य ग्रहन के दौरान ही असानी से दिखाई देता है यानि कि विच और फुलोइंग पार्ट आप दा सन इस इसली विजीबल ऑनली ड आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा बहुत बढ़िया जगविश बहुत अच्छा जी मैंने नहीं देखा सभी बच्चे उस वीडियो को देख लेंगे क्योंकि आने वाले टाइम पर इस तरह के जो कोश्चन्स हैं वो काफी ज्यादा नहीं है ठीक है जो भी वालडिजीज हो रही है यह अगर हम यहाँ पर अपने सूरी के बारे में बात करते हैं तो जो सोलर Eclipse के टाइम पर जो पूरा यहाँ पर हमें दिखाई देता है light नहीं है दिखाई नहीं दे रहा है चल तो अच्छे से ही रहा है बच्छा यहाँ पर सारी चीज़े ठीक है ठीक है तो आणसर क्या हो जाएगा यहाँ पर corona बिल्कुल यहाँ पर सही answer होगा अब next question की और हम यहाँ पर move करते हैं नैसर यहाँ पर कि विभिन में प्रकार की वेल्डिंग में प्रयोक्त गैसों में क्या यहां पर शामिल होता है आपने देखा होगा कि जब इस्टिल के बरतन बनते हैं या फिर आयरेन को अलुमिंडियम को डिफरेंट तरह कि जो मैंटल से उनको जोड़ा जाता है तो यहां पर एक कुछ गैस का यूज किया जाता है जिसकी वज़े से फ्लेम जलन शिल्टा आप लोगों को यहां पर दिखाई देती है तो वही कोशन आप लोगों से यहां पर पुछा जा रहा है कि वेल्डिंग के टाइम पे कौन-कौन सी गैस यहां पर दिखाई देती है ठीक है अर्मान? चीक है सुनेल प्रजापती? वेरी गुड़ आंसर कि अगर आप यहां पर बात कर रहे हो तो आंसर क्या हो जाना चाहिए हैं यहां पर ओक्सिजन एंड एसिटाइलिन तो फड़ा पर से आप इसको यहां पर नोट कर लीजिए ओक्सिजन और एसिटाइलिन ठीक है तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पर बी ऑप्शन आपका बिलकुल यहां पर सही होगा ओक्सिजन एंड एसिटाइलिन तो ओक्सिजन और एसिटाइलिन की अगर हम बात करते हैं तो इन दोनों गैसों का जो मिक्षर होता है उसी को ही हम वेल्डिंग के अंदर यहां युज करते हैं ठीके बचो चलो है अब चल्छों की और हम यहां पर मूँव करते हैं कि सर्जरी की खोज किसने यहां पर किती हूं डिस्कवर्ड़ दा एंटी सैब्टिक सर्जरी चलोब जली सा अंसर करो फटा फट से कौन सा आंसर यहां पर बिलकुल सही होगा जगते श् कि खोज यहां पर किसने की थी कि वेरी गुड बहुत अच्छा वेरी गुड आंसर के अगर आप यहां पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पर जोफिस लिस्टर ठीक है तो फड़ा फ़र से आप यहां पर नोट करेंगे कि जो ऑप्शन सी होगा वह बिल्कुल यहां पर सही आंसर आपका हो जाएगा तो लिस्टर के अगर आप बात करते हैं तो इन्होंने क्या काम किया था एंटी सैप्टिक मतलब होता है कि जब कभी भी घाव लग गया है उसमें जब भी इससे पहले जो संचिरी की जाती थी उससे घाव हो जाता था ठीक है उससे मापी इंफेक्शन हो तो इसलिए पूरा का पूरा जो श्रेज आता है एंटी सैप्टिक सर्जरी का वो किसको जाता है जौसिफ लिस्टर को यहाँ पर जाता है ठीक है तो जो सली सुरक्षा है जो सर्जरी है उसमें काफी जादा यहाँ पर सहायता मिली है और जो डेथ रेट थी वो भी काफी कम हुई after surgery, ठीक है, चलो, अब इसके बाद हम यहाँ पर next point की ओर move करते हैं, dislike कौन कर रहा है, कोई बात नहीं, dislike करने दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, यहाँ पर, चलो बच्चो, आगे हम यहाँ पर next question की ओर move करते हैं, नैसे निमली खित में से कौन रख्त श्राब को रोपता है, यानि कि which of the following prevent bleeding, leukocyde, lymphocyde, neutrophilis, या फिर platless, कौन सा answer आप लोग का, बच्चों यहाँ पर, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, शेरनी, नमस्ते, ठीक है, अभी आ रही है, नमस्ते, सभी students को नमस्ते, चलो बच्चों, और late क्यों आते हो, आपको पटा है ना, कि 10 बचे हमारा time होता है, ठीक है, ठीक है करो ना, very good evening, काफी दिन बाद आए हो, और answer के अगर आप बात करो, तो answer क्या हो जाएगा, यहाँ पर, platelets यहाँ पर बिल्कुल सही answer होगा, तो फटापर से आप इसको यहाँ पर note कर लीजे, तो अगर आप अपने human blood के बारे में बात करते हैं, तो तीन तरह की cells पाई जाती है, पहली होती है, RBC, लाल रख्तकरणी काई, जो क्या काम करती है, oxygen का परीभण करती है, oxygen का transportation करने का काम करती है, दूसरे नंबर पर आती है, WBC, WBC मतलब white blood cells या carbon skulls, जिसको आप श्वेट रख्तकरणी काई, यहाँ पर कहते हैं, वो आपकी body के अंदर immunity के लिए काम करती है, अगर आप platelets के बारे में बात करते है, तो जो platelets जो है, एचा यहाँ पर पहली बार आया हो, अच्छा, WBo या पर काम करता है, अगर हम बात करेंगी, नमलिक हितमे से किस का उपयोग इस फोटक के रूप में किया गया है, अगर हम यहाँ पर देखे, तो कौ यहाँ ऐसा यहाँ पर है, जिसका हम यूज इहाँ पर है, एक्स्प्रोसिव के लिए करते हैं, चलो बचो जली सांसर करें यहाँ पर, नमस्ते शेटनी, नमस्ते सूश्री भाबी, सब समझगी में कौन हो तुम, चलो अब जली सांसर करो यहाँ पर, चलो बच्छो जली से आंसर करो यहाँ पर हाँ ठीके करो ना ठीके सुनी चलो बच्छा जली से बताओ यहाँ पर आंसर यहाँ पर क्या हो जाना चाहिए क्या बात है वेरी गुड आंसर के अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर नाइट्रो ग्लाइसरीन बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा तो फुटेबर से आप नोट करेंगी कि इसी को हम विस्फोटक की रूप में यहाँ पर यूज करते हैं वेरी गुड तो यहाँ पर मैं आपको बता दू कि यहाँ एक दरागा क्यमिकल एक्स्प्लोसिव है बिल्कुल ठीक बात है और यह कैसा होता है सुध रूप में यहाँ पर पाया जाता है योगिक के रूप में भी पाया जाता है और इसको फ्यूल की तरह इधन की तरह भी हम इसको यहाँ पर यूज करते हैं ठीक है colorless होता है oily oily सा होता है greasy सा होता है liquid form में mostly अगर आप देखो तो यहां देखने के लिए liquid form में यहां आपको लगेगा थोड़ा सा चिपचिपा सा होता है और रही बाद dynamite के लिए तो dynamite जब बनता है तो dynamite में इसका बहुत ज़दा यूज़ किया जाता है ठीक है तो इस चलो बचो चली से इसका आंसर करेंगे यहां पर कौन सा आंसर यहां पर बिल्कुर सही होगा मैं RDX मतलब क्या है RDX मतलब है research and developed explosive ठीक है चलो बचो चली सा आंसर करो अब यहां पर इसका कौन सा आंसर यहां पर सही होगा देखते हैं कितने बच्चें यहां पर सही आंसर करत तो इसका यूज सबसे ज़्यादा कहां पर किया जाता है कहां पर किया जाता है चलो बच्छो चले से बता दो रग्त चाप को मापने में तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पर यहां पर सही हो जाएगा तो मेजर ब्लड प्रिशर अगर आप ब्लड प्रिशर को यहां पर नाप पर होगा ठीक है शुरुश्री भावी चलो बच्चों प्रतीक चलो बच्चों जली से आंसर करेंगे इसका ठीक है जो बाइडेन क्या आंसर होगा तो आंसर होना चाहिए 120 अपन 80 mmHg ठीक है तो फुटाबर से आप इसको यहां पर नोट कर लीचे 120 के गर आप पर चाहिए 100 करेंगेश मानव कोशिका के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे बड़ी जो हुमन सल है वह कौन सी यहाँ पर होती है देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं बताईए पड़ाफर से आंसर आप लोगो करना है कौन सा आंसर यहाँ पर बिलकुल सही होगा अब यहाँ पर बच्चे बड़े कन्फ्यूज होते हैं तो बच्चे देखो, अगर नॉर्मली आपसे पुछा है कि सबसे लार्जिस्ट सेल कौन सी होती है, वो तो सुतरुमूर का अंडा हो जाता है, लेकिन आपको ध्यान में रखता है कि हुमन सेल के बारे में बात हो रही है, तब आपका आंसर क्या हो जाएगा, ओवर्ण, यानि के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब दोनों है, मेल और फिमेल, नर और नारी, ठीक है, दोनों इसके अंदर आ रहे हैं, नर और मादा, दोनों इसके अंदर आ रहे हैं, स्त्रियां इसके अंदर आ रही हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, यहां पर बिल्गुश्य अंसर हो जाएगा आप यहां पर कुछ बच्चे कहते हैं कि मैप हमने पढ़ा है और नर्व सेल नर्व सेल जो होता है वह है लॉंगेस्ट क्या है लॉंगेस्ट यानि के सबसे लंबी कोशिक का भर होती है तो बच्चों आपको ध्यार में रखना है क ठीक है यानि कि जो शुक्राणों होंगे वह सबसे छोटे यहां पर होंगे याद रहेगा सभी को ठीक है चले अब इसके बाद हम यहां पर नेक्स कोशन की और दूपर मूव करते हैं रेड डाटा बुक किसकी दूरलाभू रुप्त प्रजातियों का दस्ता वेज है चलो बच्चो चलिस सका आंसर करेंगे यहां पर कौन सा आंसर सही होगा ठीक है और जितने भी बच्चों को यहाँ पर biology नहीं आ रही है जितने भी बच्चों को science नहीं आ रही है जितने भी बच्चों को environment नहीं आ रही है तो उनको मैं बता दू कि प्यारे प्यारे से बच्चों सुबे 11 बजे आप लोगों के लिए बायो की theory class चल रही है बिल्कुल नय से शुरुवात की गई हैं, दो तीन लक्षर से हुए हैं, तो आप सभी बच्चों को जरूर आना है, और रात के 8 बजे, आप लोगों के लिए environmental studies की भी theory class चल रही है तो आप सभी बच्चों को जरूर आना है उसमें सारा सब कुछ आपको करवाया जाएगा ठीक है और अब बताइए जलिसिस का answer करें यहाँ पर कौन सा answer यहाँ पर बिल्कुर सही होगा और answer क्या हो जाना चाहिए यहाँ पर all the above क्या answer हो जाना चाहिए उब्रोक्त में से सभी ठीक है तो रेड डडड़ बूक मतलब यह होता है कि एक ऐसी बूक एक ऐसा डाटा जो की रेड जोन में हैं जो की दुरलब प्रजाती है और अब आगे जाकर के वैनिश होने वाली है उनको इंडक्षन हम यहाँ पर कर सकें राइड बच्चों चलो लिया रहे हैं तक ओके अब हम यहाँ पर next question की ओर move करते हैं ठीक है दीप थाइंक यू धर्मिंद अब next question की ओर हम हम यहाँ पर move करते हैं theory class आपको यहीं मिल जाएगा बिटा time मैंने बताया है सुबह 11 बजे और रात के 8 बजे ठीक है और जो 10 बजे होता है रात के 10 बजे से आप लोगों की यहाँ पर क्या चलता है प्रैक्टिस सेशन चलता है क्लियर है ओके अब next question की ओर हम यहाँ पर move करते हैं कि विश्व में पहला हिद्य प्रत्या रोपन किसने यहाँ पर किया था चलो चली सांसर करेंगे मैं जी टी हाँ थोड़ी दिर बाद पे लूँगी अब भी पढ़ लेते हैं who received the first herd transplant in the world टेके मिस्टर सक्सेना बहुत अच्छा चुट्टी कब होगी प्रैंका थोड़ी दिर और पढ़ लो पिटा कुछ important questions है तो यह हो जाए इसके बाद फिर आप लोगी चुट्टी यहाँ पर हो जाएगी अब चलिए जली से इसका answer आप लोग यहाँ पर करेंगे कौन सा answer यहाँ पर बिल्कुल सही होगा देखते हैं किते बच्चे यहाँ पर सही answer करके बताते हैं क्या बात है बहुत अच्छा और आंसर कि अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो तो आंसर क्या हो जाएगा डी option आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा यहाँ भी क्या पुछा है recipient यानि कि जिसको hurt लगाया गया था ठीक है तो प्रत्यार ओपर किसने प्राप्त किया था तो आसर क्या हो जाएगा लुइस वान्ष कांसी ठीक है लेकिन जो doctor थे जिन्होंने यहाँ किया था जिन्होंने यह first time attempt किया था वो कौन थे यहाँ पर बर्नार्ड ठीक है तो दोनों समझ आ गये हो पर तो सर्जर क्रिस्टन बर्नार्ड ने दुनिया में पहली बार यहाँ पर लुइस वैंक्स की नाम का एक लड़का था उसको क्या किया था हर्ट ट्रांस्प्लांट यहां पर किया था तो ध्यान से आप सुनना यहां पर पूछा गया है रिसीपेंट यानि कि जिसके उपर सर्चरी की गई थी जैसे मैं डॉक्टर हूँ ठीक है और यहां पर एक कि ठीक है तो फटा फट्रस आप इसको यहां पर नोट कर लीजे अगर है मॉक्टेस यही पर होगा रोही यही पर चलता है हमारा मॉक्टेस ठीक है बच्चों और जितने भी यहां पर बच्चे आए हुए हैं एक बार फटा फट्रस क्या करेंगे लाइक कर देंगी शेयर कर और सब्सक्राइब कर देंगे जितने भी नए बच्चे हमारे चैनल पर आए हुए हैं ओके ठीक है दीब समझ आ गया न अब ओके ठीक है पर ठीक है अच्छा स्क्रिंशॉट लेना है अच्छा ले लीजे इसक्रिंशॉट ले लीजे कोई दिक्कत नहीं है अब हम यहापर नै इसा आंसर करो इसका कौन सा आंसर यहां पर बिल्कुल सहीं होगा इसको रट लो ठीक है इसको बिल्कुल दिमाद में डाल लो 639 639 ठीक है 3 2 6 3 3 के 9 ऐसे करके मैंने याद किया था ठीक है तो 3 3 3 2 6 3 2 0 9 ऐसे मैंने लाइन से तीनों को बैठा रखा है तो जब कभी भी आपका आता है कि आपकी हुमन बॉड़ी में कितनी मसल्स है तो 639 वैसे तो अगर आप देखो तो 700 से भी जादा है लेकिन आपके एक्जाम में कमिशन वाले इसी को ही टिक करते हैं तो यहीं जिन्दा बाद हमें सेलेक्शन लेना है चुपचा है ना बच्छों ज्यादा पीएसजी नहीं करनी है हमें चले अब इसके बाद हम यहां पर नेक्स्ट की और मूफ करते हैं नरेंद्र कुमार कह रहें कि एकदम फटा का लग रही हो फुट जों क्या करूं फुट जों जोर के अवाज आठेगी धपा कर दूं खुश अब नाच लो अब एक बाटी के डांस कर लो तुम एक बार फटा फट से लियर है चलो बागी बच्छे पढ़ाई पर ध्यान दे इनकी तो दिवाली बन गई, दिवाली बन की इनका दिवाला निकल गया, अब ये खुश हो गया होगे, तो बागी बच्चे जो है वो बड़े असे यहां पर पढ़ाई करेंगे, ठीक अब हम यहां पर नेक्स कोशन की और मुफ करते हैं, नैसे यहां पर कि मास पेशियों क आध्यन को क्या यहाँ पर कहा जाता है देग इते बच्चे मेंपे सही आंसर करते हैं और सारे बच्चे जो हैं ऐसे लोगों को ऐसे जवाब दिया करो आश्कल मैंने नया तरीका यहाँ पर अपनाया है जो ऐसे कि यहां फटाका लगरी अरे फटाकर लग रहे हो, रिल, एटम बम्मू फट जो तुम्हारे घर पर आके, दिमाग खराब है तुम लोग का विल्कुल, चलो बच्छो, जली सेस्का आंसर यहाँ पर करेंगे, कौनसा आंसर यहाँ पर विल्कुल सही हो जाएगा, और आंसर यहाँ पर क्या होना हो जाएगा मायो लॉची यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा तो जबी भी हम यहां पर मायो के बारे में बात करते हैं तो मायो मतलब क्या होता है मांस्पेशी यहां पर होता है अब यहीं पर एक दूसरा कोश्चन आपका तुरंत इंतजार कर रहा है क्या कि माइको fungus यानि कि कवक के अध्यान को हम यहां पर mycology कहते हैं osteology, osteo मतलब हड्डियों का अध्यान करना, study of the bones और अगर हम histology, histo, histo मतलब उत्पों का अध्यान करना है ना, बहुत सारी जो cells होती है, जब वो मिल जाती है तो क्या बनाती है, tissue बनाती है, उतक बनाती है तो यहां पर क्या हो जाएगा, यह आपका histology यहां पर हो जाएगा ठीक है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है ठीक है, clear है बच्छों यहां तक, okay अब हम यहां पर next question की ओर move करते हैं और जली से यहां पर इस का answer करेंगे परेटन मंत्राले ने एक नई बेबिना श्रिंखला शुरू की है और इसको क्या यहां पर कहा जाता है The Ministry of the Tourism has launched a new webinar series What is this? चलो बच्छों, जली से answer करेंगे फटाफट से कौन सा answer यहां पर सही होगा? देखते हैं कितने बच्छों यहां पर सही answer करके बताते हैं बताइए फटाफट से answer करेंगे बच्छों यहां पर कौन सा answer यहां पर? बिल्कुल आपका सही होगा तो जो परेटन मंत्राला है उसने एक नई webinar श्रिंखला यहां पर साट की है जिसका है देखो अपना देश क्या है? देखो अपना देश हां बहुत अच्छा और कब स्टार्ट किया है इन्होंने? 14 अप्रेल को 2020 है ना? और तभी से यह चल रहा है लगातार तो यहां पर क्या खाया जाते हैं कि जो पूरा भारत है बहुत ही खुपसूरत है संस्कृतिक विराशत है प्राकृतिक विराशत है नेचर बहुत अच्छा है है ना? कल्चरल हेरिटेज है तो अपनी संस्कृति के बारे में अपने कल्चर के बारे में वेलूस के बारे में बताना कि अगर हम यहां पर बात करें तो उसी के लिए है देखो अपना देश ठी के लिए है यहां पर देखो अपना देश ठीक है चले अब हम यहां पर नेक्स बात करते हैं भारत में इस्थापित पहला वानिचिक पर्मानु उर्जा स्टेशन कौन साथ था काफी अच्छा कोशन है चलिए जली सांसर कर दीजिए डी अजे जो को स्टीए टीए के लिए है बिटा स्टीए गी लिए ही है चले जली सांसर करेंगे यहां पर कौन साथ यहां पर बिल्कुर सही होगा कि विचल स्टरा 5 कentin यहां पर देखते हैं कितने बच्छें हां पर तहीम Imagine करके बताते हैं बताईए फटाफट से जले से आंसर करेंगे यहां पर कौन सा आंसर आपका बिल्कुल यहां पर सही होगा और आंसर यहां पर क्या होना चाहिए तारापूर यह तारापूरी जो भी आप कहना चाहते हो कहां पर है तारापूर कहां पर है तारापूर महरस्ट में ठीक है तो य यहाँ पे इसको आप नोट कर लेजे कि भारत में निर्वित पहला वानेजिक परमानु उर्चा स्टेशन यहाँ है और इसके अलावा वानेजिक संचालन में दुनिया का भी है काफी पुराना है ठीके दुनिया का सबसे पुराना परमानु उर्चा संयंत्र यहाँ पर है इस इसके बाद हम यहां पर next question की ओर move करते हैं और जली से यहां पर आप सभी को answer करना है ठीक है देव सिंग अरे उसको छोड़ो वो पागल ले उसको छोड़ दो जंगे शिकंदर कब शुरू होगा सचीन हाँ इसकी बारे मैं बता देती हूं जंगे शिकंदर स्टार्ट होगा ब दिन के और राद के दो बज़े तक चलेगा तो कौन-कौन तैयार है यहां पर बारा घंटे की मराथन के लिए ठीक है सभी बच्चे एक काम करेंगे नरेंद्र प्रचापती नाम का जो लड़का है उसकी रिपोर्ट कर दीजे ठीक है और लिखना harassment रिजन लिखना उसके में harassment ठीक है बागी सभी बच्चे इसको ब्लॉक करिए और harassment और लिख देना यहां पर तो फिर किसी को भी उसका कमेंट दिखेगा नहीं और उसके लिए रिपोर्ट भी हो जाएगी यूट्यूब पर चलो अब इसके बाद हम यहां पर नेक्स देखते बच्चों छोड़ो उसको देखने किते बच्चे आप इसका सही answer करके बताती है और answer क्या हो जाएगा यहां पर answer हो जाएगा kidney क्या हो जाएगा kidney क्योंकि जो kidney होती है ना वहीं क्या काम करती है यूरिया का filtration करती है अब जो यूरिया है उसको हमारी body से बाहर निकालना है त क्या कहा जाता है यहां पर कि ठीक है अभी कोई बात नी बेटा उसको बोलने दो कोई फ़र्ट नी पड़ता है किडिनी यहां पर हो जाएगा नहीं तो अच्छा नहीं होगा तो अच्छा थोड़ा सा कम होगा किडिनी के अगर हम बात कर रहे हैं तो किडिनी यहां पर होगा क सबसे ज़यदा जो मात्रा होती, वो किसी होती? बोटर की जल की होती है, तो इसलिए हमने यहाँ पर क्या कर दिया, Kidney, बहुत बढ़िया, सभी बच्छेशने रिपोर्ट कर दिया, बहुत बढ़िया, नमस्ति को मल, सभी को नमस्ति, ठीक है अब इसके बाद हम यहाँ पर next देखते हैं कि रक्त में oxygen की कमे की इस्थती क्या यहाँ पर कहलाती है The condition of the decreased oxygen in the blood is cold चलो बच्चो जली से इसका answer करना है आप लोगों को कौन सा answer यहाँ पर बिल्कुल तयार होगा अचछा अचा सभी ज़ंगल लडने के लिए हाँ पर तयार है हाँ तई-s king से पसीना निकलता है बिल्कुल शहीं कहा रहे हो ठीक है इसको देख लेते हैं कुछ बच्चे कहरे हैं कि मैं स्कीन भी होगा बिल्कुल होगा, इसकेन भी होगा, लेकिन पसीना बहुत कम निकलता है, ठीक है, ठीक है अधीती, ओके ठीक है, अरे ठीक है, मुड़ मत कराव करो, रिलेक्स, विवेक, रिलेक्स, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो, ठीक है, अमीत, हार्ष, जलो बच्छों, जली से इस यहां पर कहा रहा है कि the condition of the decreased oxygen in the blood is called hypoglycemia, hypokapnea, hyposemia या फिर hypokasis चलो बच्चो जली से इसका आंसर करो यहां पर चीक है मैं इसको ब्लॉक कर दूँ जरा एक बार है ना चलो जब तक तुम लोग आंसर करों यहां पर इस बच्चे को पहले ब्लॉक कर देते हैं यहां पर और जितने भी नए बच्चे यहां पर आए हुए हैं आप लोग को क्लास अगर अच्छी लग रही है तो आप सभी क्या करेंगे जल्ली से साइन्स हेवन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और डेली आप लोग क्लास में आएंगे ठीक है और ठीके बच्चों चलो हो गया डन मेही तरफ से भी आप जल्ली से इसका आंसर यहां पर करके बताएंगे कौन सा आंसर बिलकुल यहां पर सही होगा देख दें कितने बच्चे यहां पर सही आंसर करते हैं तारापुरवली बात तो मैंने बता दी थी very good आंसर कि अगर आप यहां पर बात कर रहे हो तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पर हाइपोजेमिया क्या आंसर हो जाएगा यहां पर हाइपोजेमिया तो फड़ा फ़र से आप इसको यहां पर नोड कर लेंगे कि होदा क्या है कि जब हमारे blood में oxygen की भारी कमी देखी जाती है तो उस condition को हम क्या कहते हैं hypoxemia यहाँ पर कहते हैं अब यहाँ पर आपकी दिमाग में आ रहा होगा कि अगर हम hypercapnia के बारें बात करते हैं तो यहाँ किस तरह की condition है? किसी बच्चे को यह पता है? बहुत अच्छा इसका यह मतलब है कि जब हमारे blood के अंदर carbon dioxide का level एक्दम से बढ़ जाता है तो हमारे blood के अंदर जब carbon dioxide का level है वहाँ बहुत उच हो जाएगा बहुत higher हो जाएगा जब बढ़ जाएगा तो उस condition को क्या कहा जाता है hypercapnia कहा जाता है ठीक है तो आप यहाँ पर note कर सकते हैं hypo hypo मतलब कम और oxy मतलब oxygen ऐसे याद कर लो आपकी body में oxygen की कमी hyper hyper मतलब जादा और c से क्या हो गया carbon तो जब आपकी body के अंदर carbon dioxide जादा हो गया blood जादा हो गया ठीक है इसी तरीके से hypo glycemia glycemia यानि की glucose जब आपकी body के अंदर sugar level कम हो गया है glucose जो है वो कम हो गया है तो उस condition को क्या कह रहे है hypoglycemia अगर यही पर hyper glycemia होता है इसका मतलब diabetes वाली condition कि जब आपकी body के अंदर glucose या blood sugar level जादा हो जा रहा है अब यहाँ पर क्या बज़ क्या है hemotysis अगर हम यहाँ पर बात करते है hemotysis के बारे में तो उसका क्या मतलब होता है तो बिटा एक होता है hemopoiesis एक होता है hemotysis तो hemotysis के अगर आप बात कर रहे हैं इसका मतलब यह आपके फेफडे में फेफडे में जब किसी तरह का कहरा चाहिए कि बलगम फस जाता है या कफिंग हो जाती है और आप जब खास रहे हो बहुत जादा कफिंग कर रहे हो और blood के clots निकलने शुरू हो जाते है तो respiratory जो problem होती है यानि सुसंतंत्र संबंदी जो problem होती है तो उसके लिए हम इसको यहाँ पर use करते हैं इस word को ठीक है तो याद रहेगा सभी को चारों मैंने आप लोग को define करके यहाँ पर बता दिया है ठीक है बच्चा चलिए अब इसके बाद हम यहाँ पर next देखते हैं अगर oxygen बहुत ज़्यादा हो जाता है तो भी दिक्कत हो जाती है oxygen अगर ज़्यादा हो जाता है तो भी यहाँ पर दिक्कत हो जाती है ठीक है परेशान मत हो यह चलिए कोई बात नहीं अब हम यहाँ पर next question की ओर move करते है की जण्डो के अध्याद को क्या कहा जाता है जब हम बहुत सारे flag है न जिसे भारत का, नेपाल का, बुटान का, अमेरिका का, अफिरीका का अगर हम इन सभी के पारव में बात करते हैं तो अगर आप देखो तो जंडे का जो अध्यन होता है, उसको यहाँ पर क्या कहा जाता है? दिखते हैं, किते बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं क्या बात है? यह बता था सभी बच्चों को, हाँ, बिल्कुल सही बता रहे हो, flag के designing करना, flag के color choose करना, इन सभी के अगर आप बात कर रहे हो, तो इसको कहेंगे हम यहाँ पर vexilology, ठीक है, तो बड़ा बच से note करेंगे, कि answer क्या हो जाएगा यहाँ पर, यह answer बिल्कुल यहाँ पर सही हो ज देखें, तो ICRA का जो पुर्ण रूप है, जो फुल फॉर्म है, वह यहाँ पर क्या है, देखते हैं कि इतने बच्चें आपर सही आंसर करते हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बताईए, फुटा फट से answer करिए, इसका यहाँ पर कौन सा answer सही हो जाएगा, और इसका answer क् चाहिए, इंडियन ग्रेडिट रेटिंग एजंसी, यानि कि भारती एक रेडिट रेटिंग एजंसी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए, ठीक है, तो फटा पर साप नोट कर लीजी, क्या हो जाएगा, डि उप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है हाँ बिल्कुर सही कहे रहो तो जो सेवी है सेवी की तहत ही पंची करण जो होता है छे क्रेडिट रेटिंग एजिंसिया यहाँ पर है क्रिसील, ICRI, केयर और इसके अलावा यहाँ पर SMERA, Fish India और इसके साथ साथ ब्रिक वर्ड रेटिंग इस तरीकी से अगर आप देख साल निमली कितमे से किसके अधीन यहाँ पर आता है अंडर वीच ऑफ फुलोईन कमस्ता नैशनल रिवर कंजर्वेशन डारेक्ट रेट चलिए चलिसा आंसर करेंगे इसका यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा और देखते हैं कि स्टुडेंस यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा चीक है अधी थी बताव पेटा जलिसा आसर करो बहुत अच्छा आसर कि अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ती यानि कि जल शक्ती मंत्राला के अंदर ही इसको यहाँ पर रखा गया है तो फटाबर से आप लो सरकार ने अपने दूसरे कारेकाल के तहत यहाँ पर बनाया था तो जल संसाधन नदी विकास गंगा काया कल्प पेजल और स्वक्षता इन सभी के अगर हम बात कर रहे हैं इंग्लिश में भी बता दीजिए अच्छा ठीक है इसके अंदर अगर हम देखें तो मिनिस्ट्री और इसके साथ जो दूसरी मिनिस्ट्री आती है वो है मिनिस्ट्री ओफ ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटाइजेशन ठीक है तो यह दोनों मिनिस्ट्री के अंदर आती है और जो सेकिंड टर्म मोधी गवर्मेंट का रहा है ठीक है 2019 मैं उस टाइन पे इसको मनाया गया है ठ अंसर करके बताना है दुणिया की पहली महिला अंत्रिक्श उडान कब शुरू की गई थी यानी कि वैन सब्स्ड वर्ड फक हूमन स्पैस फ्लाइट लौंस्ट मानले अंत्रिक्श उडान कभी यहां पर शुरू की गई थी देखते हैं कितने बच्चें यहां पर सही आंसर करके बताते हैं चलो अच्छो जली से आंसर करेंगे क्या हो गया सचीन क्यों परिशान हो बदाव बटा जली से इसका आंसर करेंगे यहां पर कौन सा आंसर यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा और आंसर क्या हो जाएगा यहां पर क्या होना चाहिए आंसर बताईए फटा पर से very good answer कि अगर आप यहां पर बात कर रहे हो तो आंसर क्या हो जाएगा एंसर यानि कि 1961 ठीक है और आप सभी को पता होगा कि जो मानव अंतरिक्ष उडान यानि कि human space flight day कभ यहां पर मनाया जाता है हर साल यहां पर आपका सही हो जाएगा अब next question के और हम यहां पर मूब करते हैं 73 यानि कि 73 अन्सोधन के बाद निमलिक इत्मे से कि इस राजे ने पंचायती राज विवस्था लागू की चलिए जली से इसका आंसर करेंगे आप सभी यहां पर कौँसा आंसर यहां पर बिलकुल सही होगा देखते हैं कि इतने बच्चे यहां पर सही आंसर करके बताते हैं बहुत अच्छा आंसर है कब हुआ था मैम यह 92 से 93 के अप्रेल के बीच में अबेंटमेंट लागू हुआ था आप सभी को पता होगा करनाटक होगा इसका आंसर काफी पुच्छे आंधरप्रदेश कह रहें नहीं गलत है करनाटक यहां पर बिलकुल सही आंसर हो जाएगा थीक है तो फुरा पर साप यहां पर नोड कर लीजे कि करनाटक ने ही पंचायती राज विवस्त था यहां पर अपनाया था कब 73 संसोधन के बाद 73 कि लोहे में जंग लगने क्या कह रहा है वाट इस डीड़ फॉर दा रस्टिंग टू अकर इन अगर हम यहां पर बात कर रहे हैं तो लोहे में जंग लग चाती है आप सभी को पता है तो ऐसी कौन सी यहां पर कंडिशन होनी चाहिए मतलब सिर्फ वोटर हो या फिर होता है जैसे ही वाटर और ऑक्सीजन के संपर्क में आता है औक्सीजन और वोटर के कॉंटेक्ट में यहां पर आता है वैसे ही आप देखेंगे कि आरज के उपर रस्टिंग लगना यहां पर शुरू हो जाता है क्या बात है बहुत अच्छा देखो पेटा, यहाँ पर अगर नॉर्मल रेन हो रही है तो उतनी रस्टिंग नहीं लगती है, मतलब लगती है पर उतनी नहीं लेकिन अगर खारा पानी है, एलकलीन वाटर है, सलाइन वाटर है खारा पानी है, नमक वाला पानी है, या फिर एसिट रेन हो रहा है तो रस्टिंग होने की जो rate होती है वो increase हो जाती है है ना तो इसको भी आप लिख लीजे हाँ पर ठीके बच्छो चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर next question की और move करते हैं नेक्स है यहाँ पर कि ब्रिटिश सरकार के प्रत्यक्ष शार्षन के तहर भारत के शार्षन के लिए पहला कानून यहाँ पर कौन सा था या first the first state for the governance of India under the direct rule of British government was चलो बच्छो जली सा आंसर करेंगे इसका यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा देखते हैं कितने बच्छे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं बताइए फुरा फट से आंसर करेंगे इसका कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा ठीके सनाया खान, अदीती, सौरब, वीरु माथूर, प्रकाश चलिए बच्छो भाई और बेहनों चलो जली बिताओ यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा ठीक है और आंसर के अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो तो आंसर क्या होना चाहिए ता गवर्मेंट ऑप दा इ ठीक है आंसर के अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर आप लोग का क्यान हो चाहिए 1852 ने सौरी 58 ठीक है चले अब इसके बाद हम यहाँ पर next question की और move करते हैं इन वे से कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है Which of the following is not true? Teachers Day, World Literate Day, National Engineers Day, Ozone Day और यह शायर आधा question है क्या? यह आधा यह question है चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं यहाँ पर normally यह था कि अगर हम देखें तो इसमें से कौन सा कथन सही नहीं ऐसा होना था तो आगे data भी होना चाहिए था पर वो नहीं हो पाया है तो कोई बात नहीं अब आप लोग इसको direct ही यहाँ पर answer करके मुझे बताएंगे Teachers Day कभ यहाँ पर मनाया जाता है? बचो बताओ, जली से बताओ, Teachers Day कभ यहाँ पर मनाया जाता है? क्या बात है? बहुत अच्छा तो answer के अगर हम बात करें तो 5 सितंबर को मनाया जाता है, है ना? आप सभी को पता होगा? World Literacy Day कभ यहाँ पर मनाया जाता है? चलो बच्छो, जली से बताओ, यहाँ पर क्या बात है? very good, 8 सितंबर, very good, answer के अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं, 8 सितंबर, ठीक है? National Engineer Day कभ यहाँ पर बनाया जाता है? 15 सितंबर, ठीक है? और Ozone Day हाँ पर कभ बनाया जाता है बिटा? 16 सितंबर, ठीक है? तो पड़ाबर से आप सभी इसको यहाँ पर नोट कर लीजे, जली से आप सभी इसको यहाँ पर नोट कर लीजे, क्या बात है? बहुत अच्छा ठीक है प्रतिक, ओके सचीन, जितेंद्र, अमीत, अधीती, ठीक है दिल्खुष, स्टैशन, कुमार, ओके बच्छो ठीक है आप भी? ठीक है बच्छो? चले, तो अगर हमने यहाँ पर क्या देखा कि जो टीचर सी होता है वandel 5 सितंबर को मनाया जाता है, वल्ड डिटरिसी आपका 8 सितंबर को मनाया जाता है, नेश्छल इंज्जुनущेर डे आपका 15 सितंबर को मनाया जाता है और ओजोन डे आपका कब यहाँ पर बनाया जाता है 16 सितंबर को यहाँ पर बनाया जाता है तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है ठीक है? चलिए अब इसके बाद हम यहाँ पर next question की और move करते हैं किस सविधान संसोधन ने अनुसुचित जाती और जन जाती के लिए एक आयो की स्थापना की सिफारिश यहाँ पर की थी चलो बच्चों जली सांस करेंगे ठीके दिवा कर बताओ किस सविधान संसोधन के अनुसुचित जाती और जन जाती के लिए एक आयो की स्थापना की शिफारिश की गई थी ठीक है कोमर दो महान आत्मा आ गई है दीदी सुना दीजे कुछ इन लोगों को अरे भाया मेरे दिवानो आई लव यू आई लव यू आई लव यू लिख लिख करके तुम भेज रहे हो उससे क्या होगा हां क्या होगा उससे कुछ होने वाला है कुछ नहीं होने वाला ठीक है पढ़े लो ठीक है पढ़े लो ठीक है पढ़े लो मादा पिता से भी थोड़ा प्यार कर लिया करो सारा प्यार तुम अपनी मैडम के उपर ही लुटा दोगे क्या है पढ़ाई पे ध्यान दे लो पढ़ पढ़ाई करो यहां पर, पढ़ाई करो सभी बच्चे, यह क्या लगा के रखा हुआ है, I love you, I love you, लो बोल दिया I love you, हाँ गाना भी का दें, पर डांस मास करके भी दिखा दें यहां पर, बच्चों पढ़ाई क्यों नहीं करते हो, मतलब समस्या क्या है, क्या दिक्कत है भई तुमारे साथ क्या बैटके पागल हो गए हो, क्या फालतो की नो टंकी लगा के रखी है, यह कोई तुम्हें, वो मैरिज ब्यूरो दिखाई दे रहा है, फ्लास चल रही है, एक अनुशाशन होता है यह नहीं होता है, एक मर्यादा नाम की चीज माता-पिता ने सिखाई है या ऐसे ही बस कर रहे हो कुछ भी, खेर माता-पिता की क्या गलती है, वो तो बिचारे अच्छा ही करते हैं, माता-पिता जो है, वो हमेशा छे संस्कार देते हैं, खुद के पी तो संस्कार बनाओ कुछ, कुछ तो कर लो बच्चा, कुछ तो अच्छा करो जिंतगी में, य क्या लगा के रखा है पढ़ाई कर लो यहां पर ठीक है और सबी बिच्चों से मैं यहीं कहूंगी बिटा इस तरह की जो लोग आते हैं इनको एक दो बार बोलो कि सुधर जो नहीं सुधरते हैं सीधे ब्लॉक करो ठीक है हमारे पर इतना टाइम नहीं है हम लोग राजा लोग अब यहां पर नेक्स कोशन के वर मूव करते हैं और जली से यहां पर आंसर आपको करना है तो बहुत यह जो आई लव यू वाले हैं मान जवब मैम के उपर प्यार पूरा मत लूटाओ थोड़ा से बच्छा के रखो अपने माता-पिता के लिए हैं और कुछ करो अपने मा में मुबाइल फोन दिया है इसके इजट करना सीखो बिटा जिस दिन तुम पैसा कमाऊगे ना उस दिन तुम पर पता चलेगा अभी कुछ समझ नहीं आ रहा है और यह शादी ओल लड़का क्या कर लेगा अभी यह कहां रखेगा मुझे शादी करके हैं शादी करूंगा अ सब्सक्राइब लड़की आत्मे निरभर ना हो तुम शादी ना करो पहले इतना तो हो भई कि अखुद पेट भर सको अपने माता-पिता का पेट भर सको नहीं शादी करके और जिम्मेदारी अपनी बढ़ा लो ब्योगूफ हो चलिए हो गया अब चलो आपड़ो यहां पर ठीके राहूल कोई बात नहीं चलिए नैस यहां पर देखते हैं क्या करते हो बच्चों पड़ाई पर ध्यान नहीं है बाकी सब चीज़ में ध्यान है यहां पर चलिए आगे हम यहां पर नेक्स कुशन की और मूव करते हैं बिलकुल सहीं बात है 65 बहुत अच्छा आंसर है आप सभी का आंसर कि अगर आप यहां पर बात करें हो तो आंसर क्या हो जाएगा बी ऑप्शन यहां पर विलकुल सहीं होगा आपको पता है मैं अभी सुबह तो मैं देखो जो क्लास ली थी ली थी मैं आठ बजे से कंटीनू यहां पर पढ़ा रही हूं जो बच्चे डेली के अधिकत दोसरी बात और ऐसे लोगों को छोड़ो अब अब अश्रतोष ठीक है सुमीद ओके आश्रतोष ठीक है तो स्टार्ट करतें हैं फिर से बच्चों हो गया चार मिनट बहुत इंट इंटरटेंवेंमेंट हो गया हमारा भी और अब पढ़ाई पर ध्यान देंगे ठीकि बच्छों? चलो. अब एक लड़का और आया है, मुकेश यादव, मैं शादी तो आप से ही करूँगा, आई-एस बिनने के बाद. मुकेश यादव, तुम तो डेली मेर से क्लास करते हो, फिर भी इस तरह की बते कर रहे हो? अब तो तुम्हारे लिए मैं दीदी थी, अभी पंदरा, दस मनट पहले, आप चादी करने के बाद कर रहे हो, शादी करूँगा, कैसी हरकते हैं ये तुम्हारी? शेम ओन यू, ऐसे बच्चों के बिलकुल सेरियसले, बहुत बेकार चीज़ है ये, तो अब तुम अभी थोड़े देल पहले दीदी नमस्ते कर रहे थे, अब कहरो, आईस बनने के बाद शादी करूँगा, क्या तरीका है ये, वेरी शेमफुल, चलिए, आगे हम यहापर पॉइंट के बारे में बात करते हैं, आसर क्या हो जाएगा, यहापर बी आसर यहापर बिलकुल सही हो जाएगा, अब हम यहापर बात करते हैं, 11 राश्ट्रिय ग्रिश्य विज्ञान केंद्र, सम्मेलन, 2020 की मेजबानी किस शहर ने यहापर की थी, चलिए बच्चों, जलि ठीक है, आसर कि अगर आप यहापर बात करते हैं, तो आसर क्या हो जाएगा, यहापर न्यू डेली, ठीक है अतुल, कोई बात नहीं, चलो बच्चों, पढ़ाई पर ध्यान दो, ऐसे लोग के उपर टाइन पास नहीं करना है, आसर क्या हो जाएगा, C आसर यहापर बिलकु 20 का उधगातन किया था, राइड बच्चों, तो फटा फट से अब इसको यहापर नोट कर लीजे, ठीक है, चलो, तो आज की क्लास को हम इतना ही रखेंगे, क्योंकि यहापर जितने भी कोशन्स में आप लोगों के लिए लेकर के आई थी, वो फिनिश यहापर हो गया है, और इसके साथ-साथ आप लोग डेली क्लास में आईए, ठीके, 50 कोशन्स हमारे हो गए हैं, और अफसे डेली 50 कोशन्स ही यहाँ पर होंगे, डेली क्लास होंगे, 10 बजे से यह क्लास शुरू होती है, मानशू, 10 बजे से यह क्लास यहाँ पर शुरू होती है, और इसके साथ साथ मैं आपको बता दू कि अगर आपको हमाज साशन अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और जितने भी न्यू स्टुडेंट है सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा तो अभी तुरह सब्सक्राइब कर दीजिए इसके क्लास लेनक लेंगे ठीके प्रशांद और आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि डेली आप लोगों को 10 बजस आना ही आना है और हम करेंगे अप से क्या स्टैक गैशिए को भूफ demographic को दबाकश शक्राइब हो कि अबgementर ho तो यहां पर बने रहें बहुत अच्छे से अब यह जो दो तीन बच्चे थे इनको छोड़ो कोई बात नी बाकि सबी बच्चों का बहुत भाद धन्यवाद बहुत सारा प्यार और सबी बच्चे कल फिर से आईएगा बहुत अच्छा लगेगा तो याद है ना 11 बचे 8 बच बच्चों और करेंगे शाथ में मज़ेदार सेशन वायो में अगर किसी तरह की कोई दिक्कत है और इसके अलावा मंकी वी वायरस के उपर भी मैंने वीडियो बनाई है जिन बच्चों ने अभी तक नहीं देखा है तुरन देख लीजे अपने अनमोल चार मिनट दे दो क्य है तो आप सबी बच्चों को जरूर आना है बारा घंटे की मेराथन है राइट बच्चों चले तो अपने अपना ख्याल रखे कल सुबह 11 बजे फिर से मिलते हैं टेक यर बबाए गुड नाइन शुब रात्री